आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी पावर स्टॉक के बारे में। इस समय जो इसका 242 और 50 का जो जोन है, ये एक मेजर रेजिस्टेंस जोन है। एक बार 250 को ब्रेकआउट होने दें, उसके बाद ही फ्रेश बाइंग लेंगे। ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो पोजीशन बनाए रखें, बिल्कुल पैनिक नहीं करेंगे। और यहाँ चाहें तो थोड़ा बहुत अगर कैपिटल आपने रख रखा है तो 220 के एवरेज के लिए वेट करेंगे। इस समय आप बिल्कुल इस स्टॉक को छूना छोड़ देंगे। यहाँ मैं आपको दिखाऊं, जो सबसे बड़ी बात मुझे दिखानी है वो ये है कि इस समय 237 पे ट्रेड हो रहा है। अडानी के फंड रेज को लेकर के हमने ऑलरेडी आपसे 21,000 करोड़ को लेकर के कहा, और इस समय अगर आप देखिए इस स्टॉक में तो आप ये पाएंगे कि इसके रिजल्ट काफ़ी बेटर रहे थे। वन वीक के पहले हमने देखा था, इसके बाद न्यूज़ कुछ भी नहीं है। आप ये चाहेंगे कि न्यूज़ का इम्पैक्ट दिख रहा है या न्यूज़ के कुछ ऐसी वजहों से ये ट्रेंड हो रहा है, तो बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। इस समय आपने देखने की ज़रूरत ये है कि डिलीवरी किस प्रकार से दिख रहा है। डिलीवरी काफ़ी आउटस्टैंडिंग है, मोर देन 50% का जो डिलीवरी होता है वो काफ़ी बेहतर डिलीवरी माना जाता है। और इसके साथ ही जो एक बड़ी चीज़ आपको देखने की ज़रूरत है, यहाँ देखेंगे तो स्टॉक ने पिछले थ्री मंथ में कितने परसेंट रिटर्न दिए, 60%। इसके जो वीक हैंड ट्रेडर हैं ये प्रॉफिट करते दिख रहे हैं, जिसके कारण यहाँ आपको निगेटिव ट्रेंड दिख रहा है। हमने क्या कहा कि फ्रेश बायर को बिल्कुल कॉशन रहना चाहिए। 242 के ऊपर का क्लोजिंग के बाद ही फ्रेश बाइंग करेंगे, इससे पहले कॉशन बढ़ते हैं। या फिर लोअर लेवल आपको 220 के नीचे के आसपास का लेवल दिखे तो इस लेवल पे वेट करेंगे। ये जो जोन है नो ट्रेडिंग जोन है, मल्टीपल रेजिस्टेंस 242 का है, इसीलिए मैं चाहता हूं कि इसके ऊपर का ब्रेकआउट इस स्टॉक को पहला टारगेट जो आएगा वो 275, उसके बाद 300 और उसके बाद 340। ये तीन लेवल को अपने डायरी में लिख लें। बाकी इस समय नो ट्रेडिंग जोन है, शॉर्ट या लॉन्ग दोनों करने से आपको बचना चाहिए।